Hey guys, good afternoon. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज के पीवाईक्यू शो में, जहां पे कंप्लीट cgl का पेपर डिस्कस किया जाएगा आपके साथ। कंप्लीट पेपर ऑफ 25 क्वेश्चंस जो cgl के प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है। ये सेशन में वो 25 क्वेश्चंस का डिस्कशन करके आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि आपकी प्रिपरेशन एग्जाम के लेवल के अकॉर्डिंग अभी सही है या कुछ और भी प्रिपरेशन करनी है। मेरे प्यारे साथियों, मेरा नाम है Sandeep Kesharwani, faculty of English. SSC हो या कोई भी एग्जाम, हर एक एग्जाम की प्रिपरेशन इंग्लिश की मैं कराता हूं। आज के सेशन में हम लोग फिर से एक प्रीवियस ईयर का कंप्लीट सेट डिस्कस करने वाले हैं, जो होने वाले जुलाई के महीने में cgl में आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होगा। दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बच्चों आगे बढ़ेंगे और सबसे पहले फुल टेस्ट है ये, स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे। लर्न विद फन, क्यों? क्योंकि आपको पोल में आंसर करना, करने को मिलेगा, यानी पोल में आपको अपनी प्रेजेंस यहां पर दिखाई देगी। ठीक है, तो मजा भी बहुत आएगा आपको। ओके, एंड, uh, 12 बजे का ये शो आप देख रहे हैं आज यहाँ पे 1 बजे और 3 बजे pw ऐप पे ये दो बैचेस मेरे रन हो रहे हैं। इनका भी पार्ट जो बच्चे हैं वो आराम से कर सकते हैं। देखो बच्चों, आपको पता है कि जो प्रीवियस ईयर का पेपर होता है, पीवाईक्यू होता है, ये पीवाईक्यू प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस क्यों करना जरूरी होता है? पिछले आप कोई भी 10 साल 15 साल कभी कभी रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए, ssc ने हर बार क्वेश्चंस को रिपीट किया है। हमेशा का ये रूल है, ssc ने क्वेश्चंस हमेशा रिपीट किया है, कभी भी 100% न्यू क्वेश्चंस नहीं डाले। सो हम कह सकते हैं कि प्रीवियस ईयर अगर रिपीट होता है तो प्रीवियस ईयर तैयार कर लो। मिनिमम आप मान के चलो वोकैबुलरी सेक्शन में 30% तो वोकैब रिपीट करता ही करता है। सो काफी इंपॉर्टेंट गेम है यार, 30% का मतलब समझ रहे हो, समझ रहे हो, 30% बहुत होता है, राइट। तो हम लोग यहां पर यही 30% के लिए और 100% एक्यूरेसी आए और 30% पेपर हमारा पहले से ही पता चल जाए, इन दोनों के लिए हमें सॉल्व करना होता है previous year paper. Leader board पे अपनी पोजीशन के लिए यह है आपके सामने पोल, 30 सेकंड्स टाइमर के साथ आपको बताना है meaning of sycophant, best expresses meaning, यानी इस वर्ड का आपको सिनोनिम आंसर करना है। क्या सिनोनिम है, क्या सिमिलर मीनिंग में इसके लिए ऑप्शंस हैं। साइक होगा, फ्लैटरर होगा, क्रिटिक होगा या स्लेव होगा। Which one is the answer as a synonym? क्या बात है यार। सो साइकोफेंट, सबसे पहले साइकोफेंट का मतलब क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? साइकोफेंट उसे कहते हैं जो हमेशा चापलूसी करता है, यानी चापलूस।
जो इंसान हमेशा, जैसे बहुत सारे कंपनियों में आप देखेंगे बहुत सारे लोग आगे बढ़ने के लिए अपने बॉस की, अपने सीनियर्स की चापलूसी करते हैं। बॉस जो भी कहेगा उनके आगे हैं जीभ लटकाए घूमते रहते हैं कुत्तों की तरह। ऐसे इंसान को साइकोफेंट कहा जाता है। बहुत सारे लोग हार्ड वर्किंग होते हैं जिनको आगे बढ़ने के लिए किसी की चापलूसी करने की जरूरत नहीं, बल्कि अपने टैलेंट के दम पे आगे बढ़ना है उसको, ठीक है। वहां पे उनका अपना सेल्फ रिस्पेक्ट भी एक चीज होती है। तो साइकोफेंट होता है चापलूस, और चापलूस के लिए एक परफेक्ट वर्ड है फ्लैटरर। फ्लैटर चापलूसी करना, फ्लैटरर चापलूसी करने वाला, चापलूस होता है। तो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए प्यारे बच्चों, option number A, sorry A कह रहा हूं मैं, फ्लैटरर बी में है तो option number B. Psych, psych, psych कौन होता है? साइक, देखो आप साइको कहते हो ना, कहते हो यार तुम तो साइको हो यार, ये साइको से ही साइक बना हुआ है, यानी कि आपका मनोविज्ञान, आपका ये दिमाग, इसी को साइक कहते हैं। और क्रिटिक वो होता है जो आपकी क्रिटिसाइज करता है, निंदा करता है, यानी आप उसको निंदक कह सकते हो। स्लेव होते हैं दास, गुलाम, जिसे आप कहते हैं ना गुलाम या दास, उसे हम स्लेव कहेंगे। सो अभी परफेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हुआ, जिसको वोट मिले हैं कितने परसेंट? 84%। बहुत ही बढ़िया, कृष्णा, मुकुल, रेनबो, और इस प्रकार से टोटल 60 स्टूडेंट्स की यहां पे प्रेजेंस दिखी। आगे बढ़ेंगे, सेकंड क्वेश्चन अपने पास आया और इसका आपको अपोजिट मीनिंग बताना है। क्या बताना है? अपोजिट मीनिंग बताना है। फरलॉन का अपोजिट क्या होगा? जॉयफुल, लकी, फॉर्चुनेट या फ्री। चार ऑप्शंस आपके पास और कितने बढ़िया बढ़िया ऑप्शंस हैं। सो ए बी सी डी, जो भी आपको ठीक लगे कमेंट बॉक्स में फटाफट अपना करेक्ट आंसर टाइप करने की कोशिश करें। Answer should be in A B C D form my dear students. Times of forlorn, forlorn, forlorn का मतलब होता है उदास एवं अकेला। कोई उदास है या अकेला है उसको हम कहते हैं। तो एक प्रकार से उदास और अकेला किस मतलब एक प्रकार से आप सैड कह सकते हो, राइट। अब सैड का उल्टा क्या होगा? उसने अपोजिट मांगा है। सैड यानी कि दुखी, दुखी का उल्टा खुशी होगा, दैट इज जॉयफुल। जॉयफुल का मतलब खुश होता है प्यारे बच्चों, खुश खुशी एक ही बात। अब आपका करेक्ट आंसर तो जॉयफुल हुआ। लकी है भाग्यशाली, फॉर्चुनेट है भाग्यशाली और फ्री है स्वतंत्र। सो ये आपके तीन ऑप्शंस की भी मीनिंग हो गई और correct answer option number A हुआ, जिसको वोट मिला है 3% का। 81% आपका फॉर्चुनेट की तरफ चला गया, जॉयफुल की तरफ नहीं गया। क्या कर दिया आपने भाइयों? ऑप्शन नंबर ए इसका, ए इसका आंसर है, देख लीजिए यहां पे ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर है और आप ऑप्शन नंबर सी लगा के बैठ गए। देखिए यहां पे ये तीन बच्चे हैं जिन्होंने यहां पे कृष्णा, माही और अक्ष, ये तीन बच्चों का आंसर करेक्ट आया। कोई बात नहीं, आगे बढ़िए। नेक्स्ट प्रश्न पे आते हैं बच्चों। तीसरा प्रश्न आपके सामने ये रहा।
सेपरेट का आपको क्या बताना है, करेक्टली स्पेल्ड आपको बताना है, correct spelling of separate. Come on everybody, speed से बताइए सेपरेट का करेक्ट स्पेलिंग क्या होगा। स्पीड से, स्पीड से, स्पीड से, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप, बहुत ही बढ़िया, क्या बात है, शाबाश। सेपरेट, इसको तो मैंने आपको याद भी कराया था, सेपरेट को सेपारेट करके मैंने याद कराया था, सेपारेट, सेपारेट ऐसे करके, तो सेपारेट ऐसे करके याद रखेंगे तो आसानी से याद हो जाएगा। सेपरेट मींस होता है मेरे बच्चों अलग होना, ठीक है, अलग होना, किसी से अलग होना, उसको सेपरेट कहते हैं। सेपारेट मैंने आसान किया था इसको याद करने के लिए, 39% वोट है। इसमें आपने कहां कहां गड़बड़ कर दिया भाई, ऑप्शन डी को 31% वोट दे दिया, सापे रेट यहां पे है, सापा रेट है भाई, सेपारेट है, ये हमेशा कंफ्यूज करता है, तो आज से ही रट लो आप लोग, separate, S E P A, sepa plus rate, R A T E, separate की स्पेलिंग है सेपारेट, ठीक है, अब तो नहीं भूलोगे, सेपारेट, सेपेरेट नहीं, सापा रेट नहीं, सापे रेट नहीं, सेपारेट होना चाहिए, यानी सेपरेट हम पढ़ते हैं लेकिन लिखते सेपारेट है, भूलेगा तो नहीं। तो हमारा करेक्ट आंसर ये है कुछ बच्चों के नाम के साथ। आगे बढ़ेंगे, हमारा अगला प्रश्न आपके सामने है। चलिए दोस्तों एरर फाइंड कीजिए फटाफट। निकिता, रुद्रिका, अनिका, रुचिका, पिंकी, वैष्णवी, आयुष, ए मोटिवेशन, मुकुल, विशाल, जगबंधु, सभी लोग फटाफट आंसर करें स्पीड से। क्या बात है, ये आपके आंसर्स आ रहे हैं। The book being written in simple language, book जो लिखी गई है आसान भाषा में, इज सुटेबल फॉर चिल्ड्रन, बच्चों के लिए सुटेबल है, एज इट कंटेन्स, जैसा कि इसमें है, many good advices. Let me tell you प्यारे बच्चों, A D V I C E, यह एक अनकाउंटेबल नाउन होता है एंड रूल सेज कि आप अनकाउंटेबल नाउन को कभी भी एस जोड़कर प्लूरल बनाने की गलती ना करें। तो आप यहां पे एडवाइसेस जो लिखे हैं ये गलत होता है, एडवाइस ही सही है और ये पार्ट्स ऑफ स्पीच पे नाउन है। एक दूसरा एडवाइस होता है A D V I S E, ये मेरे बच्चों पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब होती है। एडवाइस ये एस ई वाली वर्ब है, एडवाइस सी ई वाला नाउन है, अनकाउंटेबल नाउन कभी प्लूरल नहीं हो सकता। तो आपका जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 43% केवल वोट आया। ठीक है, आगे बढ़िए।
ये लिख लीजिएगा एडवाइस वाला कॉन्सेप्ट। अगला प्रश्न आपके सामने, you are the man who have spoiled it. इतना आसान प्रश्न एग्जाम में पूछा गया, सोचिए इतना आसान प्रश्न, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का कॉन्सेप्ट है, एक सेकंड में आंसर दीजिए, एक सेकंड का आंसर है मेरे बच्चों। समय समाप्त हुआ, इस पे इतना टाइम देना ही नहीं था। यू आर द मैन, तुम केवल, तुम वो आदमी हो, वो आदमी, आदमी यानी आप एक आदमी की बात कर रहे हैं, the man that's a singular noun. तो जब आप रिलेटिव प्रोनाउन लगाओगे और उसके बाद जब आप अपनी वर्ब लिखोगे तो ये वर्ब उस रिलेटिव प्रोनाउन के एंटीसीडेंट के हिसाब से आएगी। इधर साइड द मैन है सिंगुलर, तो बच्चा लोग यहां पर भी आप सिंगुलर ही वर्ब लिखेंगे। हैव की जगह पर आपको हैज लिखना है क्योंकि आपका एंटीसीडेंट सब्जेक्ट सिंगुलर है। The man is the subject of this word, इसलिए इसको भी सिंगुलर करना पड़ेगा। ये है वोट आपके ऑप्शन नंबर बी में। देख लेते हैं भाई, यहां पे भी ये नाटक हो जाता है ना ऑप्शन वाला भी। इक्यानवे परसेंट वोट आ गया। अगले पे आ जाइए प्यारे बच्चों। Every day new inventions is make for the good of humanity. Come on everybody, ये भी काफी आसान सा प्रश्न है, काफी आसान सा प्रश्न है। क्विकली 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 प्यारे बच्चों। वाओ, आप देख रहे हैं एवरी डे एक समय को दर्शाता है, कॉमा लगाया नहीं है लेकिन आप मान के चलिए यहां पे एक कॉमा लगा हुआ है, क्योंकि जब कभी भी टाइम शोइंग वर्ड को हम स्टार्टिंग में लिखते हैं तो कॉमा लगा के सब्जेक्ट वगैरह लिखते हैं। हमारा सब्जेक्ट है न्यू इन्वेंशंस और ये न्यू इन्वेंशंस यहां पे एक प्लूरल सब्जेक्ट है। प्लूरल वर्ब चाहिए थी बाबू, इज नहीं आर चाहिए, और for the good of humanity के अच्छाई के लिए नए इन्वेंशंस किए जाते हैं, तो स्टेटमेंट भी पैसिव वॉइस चाहिए, मेक की जगह पर मेड होगा। New inventions are made for the good of humanity. ये गुड मेरे बच्चे आप जानते हो गुड एक पॉजिटिव डिग्री का एडजेक्टिव है, और पॉजिटिव डिग्री के एडजेक्टिव के पहले दा भी लगाते हैं तो वो एंटायर कैटेगरी को रिप्रेजेंट करता है उसी क्वालिटी के लिए। तो यहां पे फॉर द गुड का मतलब गुडनेस हो गया, समझे एक प्रकार से। तो करेक्ट आंसर आप केवल बी को टिक करेंगे, जिसको वोट मिला बी को, हाँ, जिसको वोट मिला 84%, बहुत ही अच्छे। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर, और ये है the man was dash his deafness. The man was dash his deafness, rewarded for, cured of, convicted by या सेव्ड एट। सबसे पहले आप सेंटेंस को समझने की कोशिश कीजिए, जो सबसे ज्यादा जरूरी है। You have a deafness, deafness का मतलब होता है बहरापन।
अब आपको आइडिया तो लग ही गया होगा यार कि अब क्या होना चाहिए। बहरापन, आपके पास जो वर्ड है दैट इज डीफनेस, यानी द मैन वाज आदमी अपनी डीफनेस से क्या हुआ, तो डीफनेस से उसका इलाज हुआ यार, बहरापन का इसका इलाज हुआ। The man was cured of his deafness, यानी आदमी का इलाज किया गया उसकी डीफनेस पे, यानी उसके बहरेपन पे, है ना, उस जो सुनाई नहीं दे रहा उसको। तो correct answer option number B हो जाएगा इस प्रश्न पर, जिसको वोट मिले हैं मात्र 68%। चलिए बढ़िया कर रहे हैं। रिवॉर्डेड फॉर, आदमी बहरा है इसलिए उसको इनाम मिलेगा। वाह भाई वाह, आप बहरे हो, आपके नाम ये स्कूटर ले जाइए। ऐसा होता है क्या? हाँ, किसी को उसके बहरेपन पे इनाम मिलता है क्या? अननेसेसरी 17% वोट वेस्ट किया आप लोगों ने। चलिए अगले प्रश्न पे आइए दोस्तों। He is the talk blank लिखा हुआ है, ये बहुत आसान है, एक ईडियम के फॉर्मेट में है। Of the town, for the town, about the town, over the town, idiom के फॉर्मेट में है ये क्वेश्चन। चलिए आंसर कीजिए। टॉक ऑफ द टाउन होता है, बिल्कुल सही जवाब दिया। टॉक ऑफ द टाउन मतलब सर सबसे ज्यादा चर्चित व्यक्ति, जिसकी हर जगह चर्चा हो, चाहे वो व्यक्ति हो या चाहे वो कोई, कोई इवेंट हो, कोई मुद्दा हो, कुछ भी हो, अगर उसकी बहुत चर्चा हो रही, जैसे कोई पर्सन है जो कामयाब हो जाए तो आप कह सकते हो कि he is the talk of the town, यानी he is the talk of the town मतलब वो आज का सबसे चर्चित पर्सन है। कोई ऐसा मुद्दा हो जाए जिसके बारे में बातचीत हो, आपने देखा जैसे, जैसे, अ, 26/11 कांड हो गया, तो जब 26/11 कांड हुआ था तो एट दैट टाइम 26/11, अ, जो कांड था that was the talk of the town, ठीक है। जब जम्मू एंड कश्मीर से धारा हटाई गई तो वहां पे वो भी क्या था, टॉक ऑफ द टाउन। कोई भी बात जो उस समय का ट्रेंडिंग होती है, चाहे वो बात हो, इंसान हो, कोई घटना हो, कुछ भी हो, उसको टॉक ऑफ द टाउन कहते हैं। टॉक ऑफ द टाउन, ठीक है, जो टाउन की हर जगह पे जिसकी चर्चा हो। तो सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर ए बच्चों। ऑप्शन ए को वोट किया है आप में से 85% बच्चों ने। काफी अच्छा रिस्पॉन्स जा रहा है, 85% बहुत ही बढ़िया रिस्पॉन्स है। I dash very much like to see my old classmate. Come on everybody. That's a very simple and, uh, lovely blank, lovely question. Hurry up, hurry up, hurry up. Stuti Krishna, Ankit, Piyush, Pooja, Shivani, Adarsh, Jennifer. Very good. प्यारे बच्चों, लिखा हुआ है यहां पे आई के बाद ब्लैंक, आई के बाद इन चारों में से चारों आ सकते हैं, लेकिन आप ध्यान से एक शब्द देखिए यहां पे लिखा हुआ है like to see my old classmate. तो ये जो लाइक शब्द है ना, ये आई कैन लाइक नहीं होता, आई शुड लाइक नहीं होता, आई माइट लाइक नहीं होता, आई वुड लाइक होता है। I would like to see my old classmates, तो I very much would like to see, मतलब I would very much like to see my old classmate. तो ये जो लाइक के पहले वेरी मच डाल दिया, कंफ्यूज करने के लिए है ये, ये कंफ्यूज करने के लिए बच्चों को है। ग्रामर के हिसाब से ये लाइक शब्द, अ, मेन वर्ब है जिसके पहले यहां पर ये वेरी मच उनका क्वालिफायर बन के आया, तो वो ग्रामेटिकली 110% करेक्ट है। राइट एवरीबॉडी, इसको वोट मिला है 68% का। आप जानते हो ना वुड लाइक, जैसे मैं तुमसे मिलना चाहता हूं, I would like to meet you, मैं तुम्हारे साथ एक कप चाय पीना चाहता हूं, I would like to have a cup of tea with you, uh, uh, cup of tea with you, ठीक है ना। क्या तुम, क्या तुम मेरे साथ घूमना, घूमने चलना पसंद करोगी? Would you like to come with me, would you like to come and, uh, uh, you know and, uh, what you would you like to come with me, ये काफी है। घूमना पसंद करोगी मतलब क्या तुम मेरे साथ आना पसंद करोगी। What word translation is not okay, तो इस टाइप से हम बोलेंगे। No no, cup of tea जो होता है Pawan, that's also a very beautiful, uh, idiom प्यारे बच्चे। कप ऑफ टी का मतलब होता है हॉबी, अच्छा ईडियम है लेकिन वो यहां पे थोड़ी ना लिखा हुआ है। आपने जब बोल दिया तो चलो मैं लिख देता हूं मेरे बच्चों, यह एक ईडियम है, इसका मतलब होता है हॉबी, समझ रहे हैं। जैसे अगर कोई भी आप बताते हो ना, इंटरव्यू देने जाते हो, वो पूछता है what, what are your hobbies, तो आप बताते हो my hobbies are playing cricket, watching television, reading books, फलाना ढिकाना। ऐसे जो आप बताते हो my hobbies are, you can say instead of saying my hobbies are, you can say, uh, my cup of tea is, एक बताना है my cup of tea, my cups of tea are, तो जितने भी गिनाने गिना सकते हैं। तो आप इस टाइप से cup of tea is equal to hobby, this is also very beautiful idiom, जिसका आप हबी नहीं हॉबी, हबी, हे भगवान ये रेनबो को हबी दिख रहा है। <clears throat> भाई हबी मतलब होता है पतिदेव और हॉबी मीन्स होता है शौक, जिसको करना आपको पसंद है, जिसको आप बार बार कर सकते हो, that is hobby. And hubby मतलब होता है पतिदेव। आप कौन हैं, महिला हैं या पुरुष हैं? महिला हैं तो आप बार बार आपको पतिदेव का काहे ख्याल आ रहा है, सरकारी नौकरी चाहिए या पतिदेव? अब पुरुष हैं तब तो भाई साहब ऐसे कैसे गलती कर दिए आप, जो है पतिदेव का ख्याल आपको काहे आएगा। ठीक है, चलिए इधर आइए। ऐसे कैसे भैया, हमें लग रहा है आप पुरुष ही हैं और पतिदेव का ख्याल कर रहे हैं आप, आपको पतिदेव चाहिए। 68% हो गया मेरे बच्चे, यहां पे हमारा आंसर वुड हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। Here we have our next question, that is old head on young shoulder. एक आदमी का बहुत ही बूढ़ा सर हो, जब सर, ये सर यानी कि दिमाग, जब दिमाग बूढ़ा होता है तो उसमें अनुभव भरते जाते हैं, है ना।
और दिमाग में अनुभव भर गया। भाई अगर एक आदमी जो है सत्तर साल का हो गया तो सत्तर साल का अनुभव, सत्तर साल का ज्ञान, सारी चीजें उसके दिमाग में है। और अगर वो यंग शोल्डर है तो इसका मतलब शरीर अभी यंग है, जवान है, कम उम्र का है। कम उम्र के व्यक्ति जब बुद्धिमानी वाली बड़े लोगों के जैसे बात करते हैं तो उसे कहते हैं old head on young shoulder. पहला ऑप्शन है to be intelligent when old, नहीं, to be old and yet नहीं, to be wise beyond his years, यही आपका जवाब है ऑप्शन नंबर सी। चेक करेंगे, इसको मिले तिरासी परसेंट का वोट। नाम देख लेते हैं हमारे कौन बच्चे हैं। जगबंधु, प्रीति, साक्षी, मलिका, कानपुर का जहरीला छोरा, जहरीला छोरा भी है <clears throat> और उसका नाम है हरिया। और ये कुछ बच्चों के और नाम हैं। कुल संख्या साठ ही है इसमें भी। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अ वाइल्ड गूज चेज। बच्चा ईडियम बहुत ही बढ़िया है। वाइल्ड मीन्स जंगली, गूज एक प्रकार की पक्षी होती है और उसका चेज यानी कि पीछा करना। अगर जंगली पक्षी का पीछा आप जंगले में कर रहे हैं तो क्या पकड़ पाएंगे? नहीं। तो ये एक प्रकार का बेमतलब का कार्य हो जाएगा जिसका कोई फायदा नहीं मिला आपको। एक फ्रूटलेस, पॉइंटलेस, पॉइंटलेस जिसका कोई भी फायदा नहीं है, फ्रूटलेस या पॉइंटलेस सर्च आपका हो जाएगा। तो आंसर इसीलिए ऑप्शन बी हुआ। पहला फ्रूटफुल है, अगर ये फ्रूटलेस होता <clears throat> तो ए भी आंसर हो जाता। पॉइंटलेस चलेगा। A search for a wild goose, wild goose का नहीं तलाश कर रहा। हंटिंग एक्सपेडिशन नहीं है भाई, कोई ऐसा हंट करने का अभियान थोड़ी ना चल रहा है। तो आंसर <clears throat> ऑप्शन नंबर बी 68%। ये बहुत बार से <coughs> पानी पी लेता हूं यार, मेरा गला फंस रहा है बार बार। 68, 68 ही आ रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चों, ठीक है, देख लिया आपने। कान, अरे वाह भाई, इसमें जहरीला लड़का पहले नंबर पे, कानपुर का जहरीला छोरा हरिया, पांच सेकंड में सही आंसर दिया, क्या बात है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है hard of hearing. Hard of hearing यानी कि उसको बेचारे को सुनने में दिक्कत हो रही है, बड़ा कठिनाई हो रहा है, सुन नहीं पा रहा है, बहुत कोशिश कर रहा है, बहुत हार्ड हो रहा है उसको हियर करने में। इसका मतलब वो इंसान कानों से सुनाई नहीं दे सकता उसको, वो बहरा है। बहरा की इंग्लिश है ऑप्शन सी में टू बी डीफ। डीफ का मतलब होता है बहरा होना। सोचना ही नहीं है जब आंसर इतना आसान से लगे। Option number C is the answer. Got it. इसमें कौन है फर्स्ट? जगबंधु, पवन, नेत्रपाल, रितिका साहब जी, बहुत ही अच्छा कर रहे हैं। अगले प्रश्न की ओर, द आर्ट ऑफ डिलेइंग।
वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आ गया बाबूजी, द आर्ट डिलेइंग, डिले होने का आर्ट, मतलब कोई कार्य है जिसमें डीले है ना। जैसे मान लीजिए महिलाओं को अगर कहा जाए कि चलो जल्दी से आज शादी में चलना है, आज बढ़िया से जो है शादी में चलना है, तैयार हो जाओ जल्दी से, तो महिला ने कहा बस आप रुकिए, बस मैं यूँ गई और यूँ आई। और महिला ने कहा यूँ गई और यूँ आई, उनके यूँ जाके और यूँ आने में चार घंटे लगे। तो वहाँ पे उन्होंने तैयार होने में काफी डिले किया। ऐसे ही बहुत प्रकार के कार्य जिसमें उनको सजना संवरना इन्वॉल्व हो जाता है, उसमें डिले होता है। लेकिन महिलाओं में एक सबसे अच्छी चीज है, अगर उनसे कहिए खाना बहुत भूख लगी है बना दीजिए, ट्रस्ट मी कोई पुरुष कभी जिंदगी में इतना फास्ट नहीं बना सकता जितना फास्ट महिलाएँ बनाती है। आपको भूख लगी, आपने कहा भूख लगी खाना बना दीजिए, वो यूँ गई और सच में दस मिनट के अंदर खाना रेडी है, दस मिनट के अंदर खाना रेडी, इतना फास्ट होती है वो। तो ये जो आर्ट ऑफ डिलेइंग, खाना में पुरुष डीले भाई, उसको कहते तो अलुए छीलेगा पंद्रह मिनट, इतना खराब खाना बनाने में टाइम लगाए, उसको हम कहते हैं प्रोक्रेस्टिनेशन। मेरे बच्चे प्रोक्रेस्टिनेशन मतलब चीजों को टाल मटोल करना, टाल मटोल होता है। प्रोक्रेस्टिनेशन मीन्स होता है टाल मटोल, चीजों को आज नहीं कल कर लेंगे, कल नहीं परसों कर लेंगे, परसों नहीं नरसों धरसों सरसों कर लेंगे, इसको कहते हैं प्रोक्रेस्टिनेशन। ठीक है, फिर है डी डिजेनरेशन यानी अधःपतन, डिजेनरेशन हो रहा है यानी पतन हो रहा है। इन्फ्लेशन तो आप जानते ही हो क्या है, और रिग्रेशन मींस हो गया a return to a former और लेस डेवलप्ड स्टेट, अपने पुरानी अवस्था में पुनः वापस, वापसी जो हो उसको रिग्रेशन कहा जाता है। तो आपका आंसर कौन हुआ बाबूजी? ऑप्शन नंबर सी चेक कर लीजिए, पचासी परसेंट जगबंधु पवन कानपुर का जहरीला छोरा, फिर रितिका मिस्टर बिस्ट, और कुल बच्चों का संख्या छियासी। वेरी गुड मेरे बच्चों। नाउ मूविंग फर्दर, अगला सवाल, a doctor who specializes in the disease of the eye, आँखों के लिए, आँखों की बीमारी का इलाज करने वाला, उसमें स्पेशलाइज्ड डॉक्टर को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं उसको? फटाफट आपके पास चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। पहला है ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, दूसरा ऑप्टिमिस्ट, तीसरा ऑप्टिशियन और चौथा है ऑर्थोडोंटिस्ट। करेक्ट आंसर आपका ये रहा, that is option number one, ophthalmologist. Ophthalmologist means होता है नेत्र रोग विशेषज्ञ। ऑप्टिमिस्ट तो आशावादी को कहते हैं, ऑप्टिमिस्ट आशावादी, पेसिमिस्ट निराशावादी, तो ये दूसरा ही वर्ड हो गया। ऑप्टिशियन वो है जो आपके आँखों का इलाज करे लेकिन आँखों की बीमारी का नहीं, जो चश्मा लगाए उसको ऑप्टिशियन कहते हैं। जो आज जैसे आपको कभी दिक्कत हुआ, आंखों से कम दिखाई दिया तो आप क्या करते हो, चश्मा वाली दुकान में जाते हो ना, तो वहां पे जब आप जाते हो तो वो एक तो पता नहीं कौन जमाने का अवेंजर्स का चश्मा लगा देता, सीधा आयरन मैन वाला चश्मा ऐसे करके लगाएगा आयरन मैन का चश्मा, और इधर को ऐसा ऐसा बटन बदलता रहेगा, नंबर बताओ कौन में ज्यादा साफ दिख रहा है। ये काम जो कर रहा है उसको कहते हैं ऑप्टिशियन, समझे। यहां पे है एक डॉक्टर जो स्पेशलाइज है आंखों की बीमारी में, वो है ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। समझ में आया? Optician and ophthalmologist both are different, वो दोनों अलग है। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट आंखों का इलाज करता है, आंखों को, आंखों का प्रॉपर इलाज करने वाला। चश्मे का नंबर चेक करना तो वो तो आप ही चेक कर सकते हो, काहे वो एक बक्सा खोलेंगे उसमें ढेर सारा लेंस रखा होता है, एक तो वो एवेंजर्स वाला चश्मा पहना के लेंस बदलना है, आप तो खुद ही बता दोगे इसमें ज्यादा साफ दिख रहा है हमको, अच्छा साफ दिख रहा है, हाँ बोले साफ दिख रहा है, हाँ भैया यही वाला लगा लो, या, या वाला ठीक है, तो उसमें तो आप ही बताते हो, है ना, उसका क्या रोल है, वो तो कोई भी कर ले रहा है, दुकान खोल के कोई भी कर ले रहा है। सो, तो गाइज वो होता है ऑप्टिशियन। फिर है ऑर्थोडोंटिस्ट का मतलब है दंत संशोधक, वो होता है डोंटिस्ट, डेंटिस्ट, डोंटिस्ट, है ना। तो ये है। अब आपके पास आंसर तो यही हो गया, ऑप्शन नंबर ए। कितना वोट आया इसको? इसका वोट आया 68%। ये पता नहीं क्या 68 से बड़ा लगाव है सबको। Person who eats too much, वो व्यक्ति जो बहुत खाता है। बहुत सारे लोग होते हैं जिंदगी में इतना खाते हैं कि एकदम एकदम बैगन हो जाते हैं, कद्दू हो जाते हैं। उन्होंने जैसे लोगों का सिक्स ऐप होता है, पेट चपटा होता है, उनका गोला पेट होता है, एकदम राउंड राउंड। कद्दू का साइज बड़ा हो जाए, या तो अगर उनके शरीर का इस हिस्से का केवल फोटो निकाला जाए तो एकदम राउंड आएगा। इसे घूम के वो घूमने वाला जो सेल्फी वाला होता है खींच लो तो एकदम राउंड आएगा, एकदम बराबर राउंड राउंड। ऐसा आदमी खा पी के खूब मोटा होए, जिसको one who eats too much बहुते खाता है, उसको हम पेटू कहते हैं। और पेटू का अंग्रेजी होता है ग्लटन। ये है पेटू, लिखो भाई, पूटू नहीं, पेटू, ये है पेटू, ग्लटन होता है पेटू। बच्चे कैनिबल होता है जो, जो इंसान को खा जाता है। हिंदी में इसको हम कहते हैं नरभक्षी, जो इंसान को ही खा जाए, इंसान इंसान को खा जाए, इंसान इंसान को खाए। जानवर इंसान को खा गया तो वो नरभक्षी नहीं है, समझे। इंसान इंसान को खाए। आज भी आप देखेंगे जंगलों में कुछ ऐसी जगहों पे ऐसे सुनने में आता है कि आदमी गया था वहां पे, अब भाई साहब उसका खोपड़ी खोल के खा गए, पेट चीर के खा गए, मतलब इंसान इंसान को खा जाए, वो कैनिबल कहलाता है। कार्निवोरस वो है जो मांसाहारी है, इसमें इंसान नहीं, इंसान को छोड़कर बाकी किसी का भी मांस खाए। इंसान को छोड़कर आप चाहे, चाहे बकरी खाओ, चाहे मुर्गी खाओ, भैंसा खाओ, ऊंट खाओ, घोड़ा खा जाओ, तुमको जान मर्जी खा जाओ, आप क्या हो फिर, आप कार्निवोरस हो।
मतलब जो केवल मांस खाता है वो कार्निवोरस, लेकिन जो इंसान का मांस खा जाए वो कैनिबल हो गया। जो, जो मांस और सब्जी दोनों खाए उसको कहते हैं omnivorous, O M N I V O R O U S. ये है दोनों खाने वाला, ठीक है। वो मीट भी खाएगा और साग सब्जी भी खाएगा, जैसे इंसान होता है। और एक होता है herbivorous, herbi, herbi V O R O, herbivorous जो केवल साग सब्जी खाता है, मतलब इसको कहते हैं शाकाहारी। ये है शाकाहारी, ये है, अ, सर्वाहारी, दोनों चीज खाए, सर्वाहारी। ये है मांसाहारी और ये है नरभक्षी। समझ गए? चारों में डिफरेंस है, ध्यान रखना। ओबीज का मतलब मोटापा होता है, मोटा, ओबीज मीन्स होता है मोटा, और ओबेसिटी मतलब मोटापा होता है, ठीक है। तो भाई लोग, अरे ये लिखा तो था यहां पे, मैं कब से लिखा लिख मचाया हूं बच्चा। ग्लटन मीन्स हो गया पेटू, कैनिबल हो गया नरभक्षी, ओबीज मीन्स हो गया सितारा <laughs> मछली, और एक और मोटा, मोटा भी होता है, लिख लेना, दोनों होता है। और कार्निवोरस मीन्स हो गया बच्चे मांसाहारी। तो ये आपके ऑप्शंस थे। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जिसको वोट मिला है सत्तासी परसेंट। बहुत अच्छा कर रहे हैं आप लोग, नाम भी तो देख लो, पवन कुमार, शिवांश, कृष्णा, नेत्रपाल, जहरीला हरिया आ गया यहां पे। अगला प्रश्न ये लीजिए, सिक्सटीन नंबर प्रश्न है, इंप्रूवमेंट का सवाल है। The old women invited the children to become a part in the celebration in her house. Come on everybody, come on everybody, come on everybody, और फास्ट आंसर करें। हर बच्चे का मुझे सही रिस्पॉन्स चाहिए। कितना आसान है कि ओल्ड महिला ने इनवाइट किया द चिल्ड्रन, बच्चों को, टू बिकम अ पार्ट, हाँ, इन द सेलिब्रेशन। सेलिब्रेशन का पार्ट होने के लिए या सेलिब्रेशन में पार्ट लेने के लिए? मेरे बच्चों आंसर बी होगा, टू टेक पार्ट होना चाहिए, बिकम अ पार्ट नहीं। सेलिब्रेशन का पार्ट होने के लिए बच्चों को थोड़ी बुलाएगी माँ, सेलिब्रेशन का पार्ट होने के लिए बच्चों को बुलाएगी। भाई ओल्ड वुमेन है, चिल्ड्रेन को इनवाइट किया, गेम को समझिए, चिल्ड्रेन को इनवाइट किया है, बूढ़ी महिला ने बच्चों को बुलाया, तो घर में जो सेलिब्रेशन चल रहा है उसमें बच्चे, आप ये बताइए, अगर हम लिखते हैं to become a part, part होने के लिए, तो पार्ट होना का मतलब बच्चे उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं ना, जो भी सेलिब्रेशन चल रहा है, जैसे मान लीजिए कुछ भी चल रहा है, म्यूजिक शुरू हो गया, उसमें कोई भी बम बम बोले, बम बम बोले, कुछ ऐसा म्यूजिक चालू हो गया, अब बच्चों को बलून लेके उछलना है यूं यूं करके, तो ये पार्ट लेना बिकम अ पार्ट नहीं हुआ, टेक पार्ट हुआ। किसी में किसी भी इवेंट का हिस्सा बनना, उसमें भागीदारी करना, के लिए टेक पार्ट यूज होता है, बिकम पार्ट नहीं, इसलिए आंसर हो जाएगा to take part in the celebration in her house. जवाब हुआ ऑप्शन नंबर बी प्यारे बच्चों, जिसको वोट मिला है अड़सठ। ये पता नहीं क्या सिक्सटी एट का लॉजिक है यार, है ना, ज्यादातर में सिक्सटी एट ही आ रहा है, हर बार सिक्सटी एट है ना, पता नहीं क्या लॉजिक है इसका। मोटिवेशन जगबंधु, साक्षी, रुचिका, ओटाकू, मिस्टर बिस्ट, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप सभी। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, पढ़ें इसको। You are junior than me in age. Come on everybody, come on everybody, come on everybody. शाबाश। एबीसीडी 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 भर दीजिए, जो सही लगेगा लीडर बोर्ड उसको एक्सेप्ट करेगा। सबसे पहले जूनियर के साथ देन नहीं आता बाबू, जूनियर के साथ टू आता है, तो ये आपका ऑप्शन कट गया और ये ऑप्शन कट गया। आपका जवाब ऑप्शन ए होगा जूनियर टू, ठीक है ना। अब किसमें मुझसे बड़ा है, you are junior to me, किसमें, उम्र में। हम यही बोलते हैं ना, तुम मुझसे उम्र में बड़े हो। ये में की इंग्लिश क्या होती है, इन। तो junior to me in age is the answer, right everybody. लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूं, लेकिन अगर आप किसी की एज बताओगे तो भाई वहां पे फिर प्रेपोजिशन एट आएगा। एज या उसका स्टेज, दोनों के लिए फिर एट इस्तेमाल होता है। उम्र या अवस्था, अगर किसी की आप उम्र या अवस्था बताएंगे तो आपको प्रेपोजिशन एट लिखना है। यहां पे आपने कोई उम्र या अवस्था नहीं बताई, आपने वर्ड लिखा है एज, इसलिए यहां पे इन का इस्तेमाल हुआ। उम्र अवस्था के केस में जैसे आपने कहा मेरे दादा आ, साठ की अवस्था में हैं, है ना, तो my grandfather is at sixtieth, is at sixtieth, is at his sixtieth, अपनी साठ की अवस्था में है, ऐसे करके फिर एट लगाते हैं अवस्था के लिए। हमारा जवाब यहां पे ऑप्शन नंबर ए हुआ भाईजान, जिसको वोट करेंगे हम तो आंसर आएगा 86%। वेरी गुड, कभी एट सिक्स कभी सिक्स एट, यही चल रहा है। मिस्टर बेस्ट, जगबंधु, कृष्णा, शिवानी और बहुत से बच्चे हैं मेरे 86, यहां पे 86 है, ये देख लो। ओए लीडर बोर्ड पे सेटिंग चल रही है क्या भाई? IT वालों ने कुछ सेट कर दिया इसमें लग रहा है। <laughs> अगला प्रश्न है, wealth is no doubts unnecessary for happiness in life. इतना आसान, सेट करिए जल्दी से, सेट करिए फटाफट सारे बच्चे, सेट करिए, सेट करिए। बहुत ही अच्छे, बहुत बढ़िया कर रहे हैं आप।
टाइम सब प्यारे बच्चों, प्रश्न है wealth is no doubts, wealth is no doubts क्या गड़बड़ है? वेल्थ इज नो डाउट, निसंदेह, नो डाउट का मतलब होता है निसंदेह। तो एक बात ध्यान से देखिए, इसको अलग से पढ़िए, ये अलग information. Wealth is necessary for happiness in life, ये चाहिए आपको। Wealth is necessary for happiness in life, wealth जीवन के लिए, जीवन की खुशियों के लिए जरूरी है, पैसे जीवन की खुशियों के लिए जरूरी है। नो डाउट निसंदेह, तो नो डाउट तो चाहिए, वेल्थ इज ही चाहिए, वॉज नहीं। नो डाउट नेसेसरी चलेगा। नो डाउटिंग का है कर रहे हो बाबू, नाउन चाहिए, डाउट एक नाउन की तरह है। मैं आपको एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट बताता हूं। नो आपका पार्ट्स ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है, जिसके बाद आप नाउन लिखते हो, चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल हो। और नॉट आपका एडवर्ब है जो आपका वर्ब के पहले आता है, ठीक है, ये आपका एडवर्ब है। तो थोड़ा सा ध्यान रखें कौन एडजेक्टिव है और कौन एडवर्ब है, ठीक है। सो जवाब हुआ ऑप्शन नंबर बी, जिसको वोट मिला है 90%। ये कुछ बच्चों के नाम हैं। आगे बढ़िए बच्चों, अगला सवाल हो गया, वाह। अगला सवाल यह है, Mumbai is larger than many other towns in India. Come on everyone, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप सभी, शाबाश मेरे बच्चों। करेक्ट आंसर है, कोई इंप्रूवमेंट नहीं चाहिए क्योंकि मुंबई इज मुंबई है तो सब्जेक्ट हुआ। अब आप बाहर ब्रैकेट के then लिखे हैं तो डिग्री तो कंपैरेटिव ही चाहिए ना। लार्ज पॉजिटिव है, लार्जेस्ट सुपरलेटिव और ये पॉजिटिव है, चाहिए कंपैरेटिव तो आंसर हमें देना पड़ेगा ऑप्शन नंबर डी। कोई इंप्रूवमेंट का कोई गुंजाइश नहीं। इसमें भी आप गलत कर दिए हैं, बताइए सी डी, हाँ इसमें भी आप गलत कर दिए भाई, क्या कर रहे हो यार। आपको तो पता है ना then जो आता है वो आता है कंपैरेटिव डिग्री के साथ। आप क्या लार्ज देन लिखते हो क्या? आप क्या लार्जेस्ट देन लिखते हो क्या? आप क्या बिग देन लिखते हो क्या? भाई हर कोई तो जानता है, ये तो बेसिक कॉन्सेप्ट है यार, ऐसे कैसे गलत कर रहे हैं आप। बीसवां सवाल ले लीजिए। All people want to be happy, do they? सारे लोग खुश रहना चाहते हैं, नहीं चाहते? ये आपका आंसर है। बताएं फटाफट और तेजी से। क्वेश्चन टैग है भाई, प्रेजेंट इंडेफिनिट का टेंस है, ऑल पीपल सब्जेक्ट है, ऑल पीपल का प्रोनाउन होगा दे और वांट से हेल्पिंग वर्ब मिलेगी दे के लिए डू, ठीक है। ये अफर्मेटिव तो हमें नेगेटिव चाहिए, डोंट दे चाहिए, जो कि आपके ऑप्शन ए में है, तो जवाब भी आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, डोंट दे। 80% का वोट मिला। ये कुछ नाम लिखे हुए हैं यहां पे, आगे आ जाइए।
बच्चा लोग, अब हमारा अगला प्रश्न है रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन है ना, हाँ, तो इसको थोड़ा छिपाए देते हैं भैया। रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन है, ठीक है, तैयार हो जाइए। अब करेंगे कॉम्प्रीहेंशन। सो इंटरेस्टिंग है, मैं चाह रहा हूं कि आप एक, एक तरीका जो होता है कॉम्प्रीहेंशन करने का, आप उसको फॉलो करें। उस तरीका क्या है, आप सबसे पहले क्वेश्चंस को पढ़ें, पैसेज को मत पढ़ें, पहले पहले क्वेश्चंस को पढ़ें, जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड नजर आए उसको नोट करें। कीवर्ड सारे प्रश्नों को नोट करने के बाद पैसेज को पढ़ें। एटलीस्ट पता तो रहेगा कि आपको पैसेज में सर्च क्या करना है। अदरवाइज आप पढ़ते चले जाओगे, आपको पता ही नहीं क्या सर्च करना है, पूरा पैसेज खत्म। फिर जब प्रश्न आएंगे तो चक्री आएंगे, फिर वहां पे गड़बड़ा जाएगा। चलिए हम लोग उसी सीक्वेंस जो सही तरीका है उससे करते हैं। What, sorry, why was the writer able to live in jail without much worry, यानी राइटर बिना चिंता के जेल में रहने में सक्षम कैसे हुआ, ये आपको बताना है। तो 21 का ये कीवर्ड लिख लो, वाई, क्यों वाज the writer able, क्यों राइटर सक्षम था टू लिव रहने में इन जेल बिना ज्यादा चिंता किए, क्यों सक्षम था बिना ज्यादा चिंता किए, ये इसका कीवर्ड है, ठीक है, नोट कर लिया। दूसरा है what was the fear of the writer in his childhood, तो लिखिए fear of the fear of writer in his childhood, in childhood. इसको शॉर्ट में लिखिए ना, जितना शॉर्ट आप लिख सकते हैं, आपको बस समझ में आ जाए, दैट्स एनफ। ओके, लगा दिया। तीसरे पे आ जाइए, कहता है where was the writer, where was the writer when he could conclude, when he concluded that worry was useless. Writer कहां था जब उसने कंक्लूड किया, निष्कर्ष निकाला कि चिंता बेमतलब की चीज होती है, चिंता करना बेमतलब की चीज है, तब वो और कहां पे था बताना है आपको, कहां पे था। अगला है what was the recurring nightmare of the writer after the war was over. War खत्म होने के बाद what was the recurring nightmare, थोड़ा थोड़ा जो उसको डर आ रहा था, खौफ आ रहा था, वो क्या था, ये भी आपको बताना है, तो इसका भी लिख लीजिए। 25वां प्रश्न है how does a cause of worry trouble us if we suppress our worry deliberately. How does a cause of worry trouble us, कैसे कॉज ऑफ वरी यानी चिंता का जो कारण है वो हमें परेशान करता है यदि हम सप्रेस करते हैं हमारी चिंता को जानबूझकर। सप्रेस मीन्स होता है दबाना, दबाते हैं जानबूझकर, तो कैसे ये हमें परेशान करता है। लो भाइयों करके जाओ सारे लोग, ऐसे कैसे भाग रहे हो यार, ऐसे कैसे भाग रहे हैं आप लोग। मैं साइड होके पढ़ता हूं क्योंकि खड़े होने की बिल्कुल भी जगह नहीं है। Worry is a very common thing, every children worry as much as grown up people, है ना। In his childhood the writer used to fear that his parents would die suddenly at night.
He fear and anxiety was just imaginary. बाप रे, ऐसी चीजें उसे डरता था। When he was on the war front of Mesopotamia, the writer came to a certain conclusion on worrying. He was a subaltern officer. It was not his duty to plan future action of war. He was there only to carry out what the superiors would decide. केवल उसी के लिए वो था। So it was useless to worry. When he took that stand, he slept soundly without worry. सो गया। Here the writer had some real reason of real reason to worry, but he could not get rid of it. Get rid of का मतलब छुटकारा पाना, है ना। When he found it was useless to worry, he followed the same principle when he was a prisoner of war and he was in Asiatic Turkey. Asiatic Turkey में था तो ये सेम प्रिंसिपल उसने फॉलो किया। Then sorry there to वहां पे भी ही बैनिश्ड हिज वरीज, उन्होंने अपनी चिंताओं को बैनिश किया, खत्म किया, because nothing of his future depended on himself. ठीक है, फिर आगे लिखा है the future of the prisoners of war would depend on the various governments. Thus he was able to live there without much worry, uh, though he was a prisoner, but his deliberate suppression of worry during the war and as a prisoner did not wholly eradicate his worries, है ना। The fear had gone to his subconscious mind and remained there buried. After the war, the writer was at home, but whenever a member of his family was absent, he feared all sorts of mischiefs happening to him or her. फिर कहता है moreover he had a recurring nightmare, ये भी था ना प्रश्न, that he had become a prisoner of war and the war was not going to end. The worries without any real cause here were the manifestations of the fears that he had banished deliberately earlier. ये है हमारा पूरा का पूरा प्रश्न। ठीक है दोस्तों, तो ये है हमारा पूरा का पूरा। अब एक एक करके आपको इनका आंसर करना है। ठीक भाई लोग, शुरू हो जाइए फिर एक एक करके आंसर करना। पहला प्रश्न है why was the writer able to live in jail, है ना, विदाउट मच वरी। कैसे राइटर सक्षम था जेल में रहने पे बिना किसी चिंता के। ऑप्शंस हैं because nothing of his future depended on himself, पहला है। He was comfortable in jail, दूसरा है। Because he was a prisoner of war, तीसरा है। Because he is a common thing, because worry is a common thing. तो वो क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही जवाब दिया आपने, ऑप्शन नंबर ए ही आंसर है, क्योंकि nothing of his future depended है ऑन हिमसेल्फ, तो किस बात की वो चिंता करे, इसलिए वो कोई चिंता नहीं कर रहा था।
What was the fear of the writer in his childhood? <laughs> उसके बचपन का डर क्या था? अरे बचपन में सबसे ज्यादा वो इस बात से डरा हुआ था कि कहीं उसके पेरेंट्स जो है अचानक रात में मर ना जाएँ। यही था ना, यहीं पे कहीं था। Writer used to fear that his parents would die suddenly at night. तो बचपन में इन हिज चाइल्डहुड उसको यही डर सता रहा था। चलिए भाइयों फटाफट फटाफट बताइए क्या बात है। तो आंसर है that his parents might drive him out of home, नहीं बिल्कुल नहीं है। That his parents would die suddenly at night, यही सही जवाब है इसका आंसर। अरे यार पोल में तो कर ही नहीं रहे अपन, चलो ये विदाउट पोल कर लो, ये पाँच प्रश्न विदाउट पोल कर लो, क्योंकि इसमें पोल देंगे फिर टाइम अननेसेसरी तीस तीस सेकंड का और वेस्ट होगा, तो इसको विदाउट पोल कर लो, ठीक है। आंसर बी हो गया। नेक्स्ट पे आइए, where was the writer, writer कहाँ था when he concluded that worry was useless, जब उसने कॉन्क्लूड किया कि वरी बेमतलब की चीज है तो वो कहाँ था? बहुत ही आसान है, बताएँ फटाफट। जब उसने कॉन्क्लूड किया कि वरी एक यूजलेस चीज है तो वो कहाँ पे था? ही वॉज इन मेसोपोटामिया। बच्चे लिखा है ना, the writer came to a certain conclusion on the worrying. उस समय वो कहाँ था? When he was on the war front in Mesopotamia, यानी मेसोपोटामिया के वॉर फ्रंट में था तब उसने ये कॉन्क्लूड किया। तो आपका कुछ ऐसा ही आंसर होना चाहिए। तो आंसर यहाँ पे ये ऑप्शन नंबर सी दिया हुआ है, मेसोपोटामिया वाला, है ना। The writer was on the war front in Mesopotamia, उस समय वो वहाँ पे था। अगला प्रश्न है, what was the recurring nightmare of the writer after the war was over. तो recurring nightmare of the writer क्या था? रिकरिंग वगैरह यहीं पे कहीं पढ़ा था ना हम लोगों ने, खोजिए, नहीं तो ऐसे तो पता भी है रिकरिंग क्या था, बताएँ फटाफट। ये he had a recurring nightmare that, फटाफट आंसर करें स्पीड से प्यारे बच्चों। बिल्कुल सही जवाब है, साफ साफ लिखा। Moreover he had a recurring nightmare that he had become a prisoner of war and the war was not going to end. तो पहला है the dream that he was prisoner in a war that war that was not going to be over, पहला ऑप्शन है। The dream that he is wife, wife wife कहाँ है? He dream that a member of his family had a mishap, नहीं। द ड्रीम दैट प्रिजनर, नहीं। तो आपका आंसर ऑप्शन ए ही हो जाएगा, बिल्कुल सही और सटीक जवाब ए ही टिक किया ना आप सबने।
शाबाश। लास्ट प्रश्न, एक अंतिम सवाल, how does a cause of worry trouble us if we suppress. अब सप्रेस वाली लाइन अभी यहीं कहीं अंतिम में हम लोगों ने पढ़ा था, सप्रेस आर वरी डेलिबरेटली, अगर हम सप्रेस करें अपनी चिंता को जानबूझकर तो क्या होगा? How does a cause of worry trouble us, हमें कैसे ये कॉज ऑफ वरी परेशान करेगा? स्पीड से ये देखिए ना, but his deliberate suppression of worry during the war and, uh, as a prisoner did not wholly eradicate his worries. The fear had gone in his subconscious mind. मतलब उसने ये चीज किया तो उसका जो फियर था वो उसके सबकॉन्शियस माइंड में घुस गया एंड रिमेन्ड देयर बरीड। आपके ऑप्शंस हैं causes of worry trouble us in a various circumstances, दूसरा worry remain in subconscious mind and trouble us through the bad dream हो सकता है ये, वरी कॉज इमेजिनरी एंजाइटी नहीं, तो correct answer option number B ही हो जाएगा। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो गया 25वें का। तो ये रहे आपके पूरे 25 क्वेश्चंस। मजा आया आप सभी को? ये क्लास हम लोग डेली बेसिस पे करते हैं, एक कंप्लीट प्रीवियस ईयर का पेपर, डीप एनालिसिस, उसके हर एक ऑप्शंस ए बी सी डी चारों ऑप्शंस आप यहां पर सीखते हैं। अच्छी अच्छी वोकैबुलरी जो प्रीवियस ईयर की रिपीट होती है वैसे वर्ड्स आपको मिलते हैं, ग्रामर के कॉन्सेप्ट्स बढ़िया मिलते हैं। उम्मीद करता हूं आप सभी को पसंद आया होगा। आया कि नहीं आया हमें कमेंट में जरूर बताएं मेरे बच्चे। तो ये क्लास हो गई, अब ये क्लास 1 बजे, फिर उसके बाद 3 बजे। मजा आ गया सभी को? तो जो भी बच्चे फर्स्ट टाइम क्लास में हैं वो डेली बेसिस पे 12 बजे यहां पे जुड़े और एडिटोरियल पढ़ने के लिए सुबह 8 बजे इसी चैनल पे मेरे साथ जुड़े। ये दो क्लासेस आपके लिए यूट्यूब पर ही हैं जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं और बहुत ही काम आएंगे। cgl के नाम से चलने वाला ये बैच केवल cgl के लिए नहीं बल्कि my dear students you can use this batch, you can get benefit of this batch in CHSL, MTS, CPO, stenographer, right, और भी ऐसे बहुत सारे जो एग्जाम्स होते हैं उन सभी में, राइट, जितने भी होते हैं, even not only in SSC, even other exams में भी आप इनका बेनिफिट ले सकते हैं। एक्यूरेसी आप यहां से मेंटेन कर सकते हैं, नॉलेज अपनी इनहेंस कर सकते हैं, क्वेश्चन सॉल्व करने के तरीके आप यहां से सीख सकते हैं, जो हर एक एग्जाम में एक ही तरीका अप्लाई होता है जो यहां पे सिखाया जाएगा। ठीक है, चलिए फिर सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद करता हूं आप सभी को पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा तो अपना रिस्पॉन्स जरूर दीजिएगा दोस्तों, भूलिएगा नहीं अपना रिस्पॉन्स देना। और अच्छा लगा तो जैसा भी लगा भर भर के आप कमेंट्स लिख सकते हैं, अच्छा लगा तो भर भर के तारीफें कर दीजिएगा और क्या। ठीक है, thank you very much for joining this session. See in the next class, till then जय हिंद।